हेलो एवरीवन, उत्तर प्रदेश के सभी भाइयों एवं बहनों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको ये बता दूं कि आप सभी के लिए खुशखबरी है, अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से यूपी टीजीटी या UP PGT की तैयारी कर रहे हैं तो Khan Global Studies के द्वारा यूपी टीजीटी एवं पीजीटी के द्वारा पीजीटी के लिए आपके रफ्तार बैचेस लॉन्च किए गए हैं, जिसमें आपको हर सब्जेक्ट का कोर्स अवेलेबल है। आपका सब्जेक्ट कोई भी हो, सभी के लिए आपके कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल है। रफ्तार बैचेस हैं जिसमें आप कम समय में अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं आपके शिक्षा शास्त्र के बारे में फिलहाल। तो शिक्षा शास्त्र के सिलेबस को लेकर विद्यार्थी थोड़े से असमंजस में पड़े रहते हैं कि एग्जैक्टली इसका सिलेबस क्या है। तो यहाँ पर पूरे के पूरे सिलेबस का मैं यहाँ विवरण प्रस्तुत कर रहा हूँ कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। बेसिकली शिक्षा शास्त्र के सिलेबस में थोड़ा सा योगदान समाजशास्त्र का भी है और थोड़ा सा योगदान आपका, अगर हम आगे की तरफ बात करते हैं तो आपका मनोविज्ञान का भी हो जाता है। तो यहाँ पर इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है उसकी बात कर लेते हैं। भाई इसको हमने चार पार्ट्स में डिवाइड करके रखा है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात कर लें। इंट्रोडक्शन का मतलब केवल शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा या प्रकार तक सीमित नहीं है। इसमें आपको अर्थ तो पढ़ना ही है, प्रकार भी पढ़ना है। इसके साथ साथ यहाँ वैदिक काल, यानी जब से शिक्षा की शुरुआत हुई है, वैदिक कालीन शिक्षा से लेकर के वैदिक कालीन शिक्षा से लेकर के वर्तमान शिक्षा तक, जो बीच में आपको पता है बहुत कुछ हुआ, वर्तमान शिक्षा तक सब कुछ कवरअप करना है। जैसे आपकी बौद्धकालीन शिक्षा हो गई, मुगलकालीन शिक्षा हो गई, उसके बारे में 1813 का आपका चार्टर, वहां से फिर हम आगे बढ़ते हैं तो आपके लॉर्ड मैकाले का विवरण पत्र आता है। और वर्तमान में अगर हम बात करते हैं तो आपका आपका कह सकते हैं विश्वविद्यालय आयोग आपका आया, और वर्तमान में बिल्कुल आपके यहाँ पर नई शिक्षा नीति 2020 तक हम लोग आ चुके हैं। तो वहां तक हमें सब कुछ कवरअप करना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं इसमें आपके जो भारतीय कुछ विचारक रहे हैं, जैसे आपके स्वामी विवेकानंद हो गए, या फिर आपके मालवीय जी हो गए, या फिर आपके रविन्द्रनाथ टैगोर हो गए, उन सबके विचार भी हमें यहां पर पढ़ने होंगे शिक्षा के परिचय में ही। ओके जी। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं शिक्षा का दर्शन एवं समाजशास्त्र, इसमें क्या है कि दर्शन में जहां पर हम शिक्षा को लेके जाते हैं वहां से कुछ विचारधाराएं आपकी आती हैं, जैसे आपकी प्रकृतिवादी विचारधारा हो गई है ना, प्रकृतिवादी विचारधारा हो गई, यथार्थवादी विचारधारा हो गई। तो या प्रकृतिवाद, यथार्थवाद, ये सब कुछ हमें कवरअप करना होगा। या फिर आपका एक प्रगतिवाद भी इसमें आता है, ये सबके बारे में हमें डिटेल में थोड़ा सा पढ़ना होगा। तो यहां पर इसका पढ़ना है। साथ ही साथ समाजशास्त्र का पुट हमें इसलिए लेना है कि भाई शिक्षा का आजकल आपका आधुनिकीकरण होता जा रहा है, तो शिक्षा का जो आधुनिकीकरण हो रहा है, जो स्तरीकरण हो रहा है, उस सब के बारे में हमें समाजशास्त्र का थोड़ा सा समझने के लिए सहारा लेना पड़ता है। तो यहां पर इस तरह से दर्शन एवं समाजशास्त्र में शिक्षा का जो एस्पेक्ट है वो भी हमें साथ में कवरअप करना होगा। अब साथ ही बात करते हैं कि भाई मनोविज्ञान में तो आपको पता है कि भाई शिक्षा मनोविज्ञान इसमें बहुत अहम भूमिका निभाता है कि यहां पर आप जो शिक्षा लेते हैं उनमें आप किन शिक्षण विधियों का प्रयोग करते हैं। अधिगम की पूरी प्रक्रिया हो गई, मोटिवेशन वाला पूरा चैप्टर हो गया, इसमें आपके पावलव, स्किनर और आपके गुथरी, और गेस्टाल्ट संप्रदाय, मतलब बहुत कुछ इसके अंदर भी आपका शामिल है। स्मृति, विस्मृति, बहुत सारे चैप्टर अपने आप में शिक्षा मनोविज्ञान के तहत से कवर किए हुए हैं। जैसे आप अधिगम की बात कर लेंगे, अधिगम अपने आप में पूरी यूनिट होती है मनोविज्ञान के अंदर, वो हमें कवर अप करनी है, अभिप्रेरणा कवर अप करनी है। इनके प्रश्न आपको यहाँ पर दिखाई देते रहते हैं, वो इसीलिए दिखाई देते हैं। आप सोचते हैं कि भाई मोटिवेशन या लर्निंग इसमें क्या कर रही है, तो साइकोलॉजी का विषय है, वो इसलिए क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान आपके शिक्षा शास्त्र से जुड़ा हुआ है और इसके बिना शिक्षा शास्त्र आपका पूर्ण नहीं हो सकता, ये भी हमारे सिलेबस में है। बाकी इस समय जैसे आपका समय बदल रहा है तो शिक्षा अवस्था में जो उसका मापन होता है या जो मूल्यांकन होता है उसके लिए अलग अलग तकनीकें आपकी विकसित हो रही हैं। तो यहाँ पर हमें शैक्षिक मापन और मूल्यांकन के बारे में भी गहनता से पढ़ना होगा। जैसे आपका संदर्भित मापन हो गया, गैर संदर्भित मापन हो गया, आकलन हो गया, मूल्यांकन हो गया, तो इन सब के बारे में डिटेल से पढ़ना है। बाकी हम यहाँ पर मापन के लिए, मूल्यांकन के लिए, असेसमेंट के लिए किन किन टूल्स का प्रयोग करते हैं, क्या क्या तकनीकें अपनाते हैं, वो सारी भी हमें कवर अप करनी होंगी। ओके जी, तो ये बात हो गई आपकी इसके सिलेबस के रिगार्डिंग। बाकी अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिएगा। बाकी आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you very much.